No photo allowed, not for sale, do not leak the information. लगता है यहाँ पे किसी ने रूल्स फॉलो नहीं किए हैं। तो क्या हाल चाल भाई लोग, कैसे हो आप लोग? और गाइस फिलहाल आप अपने स्क्रीन के सामने देख पा रहे हैं सैमसंग गैलेक्सी नोट 9 की कुछ लाइव इमेजेस, जो कि अभी recently में ही किसी चमगादड़ ने ऑनलाइन लीक कर दिया है। खैर अब जो भी, लेकिन गाइस यहाँ पे ये बात तो साबित हो जाती है कि नोट 8 से इस फोन में तो कम से कम डिजाइन के मामले में ज्यादा कुछ चीजें चेंज नहीं हुई है। खैर यहाँ पे एक बात और है यार, इससे पहले हमने जितने सारे लीक्स रूमर्स देखे थे सारे यहाँ पे सच साबित हुए। इस लीक को आप लोग सामने से देख लो, पीछे से देख लो, और अब बस मुझे एक बात बता दो, क्या आपने ये चीज पहले कभी नहीं देखी थी? खैर अब जो भी है, लेकिन इस वीडियो के अंदर हम सब इसी फोन के बारे में बातें करने वाले हैं। तो फिर स्टार्ट करते हैं बिना कोई बकवास किए जल्दी से इस वीडियो को। मैं हूं ऋषभ और आप लोग देख रहे हो ऋषभ टेक। तो यार देखो, अब ऐसा तो है नहीं कि हमें इस डिजाइन के बारे में पहले से मालूम नहीं था। इनफैक्ट तो हमें तब से पता चल गया था जब पहली बार ये बैनर लीक होके आया था। वहां पे हमें एस पेन दिख रहा था येलो कलर का। वैसे येलो कलर से याद है, यहाँ पे जो सबसे पहले टीजर डाला था सैमसंग ने नोट 9 का, वहां पे मेन फोकस था इस एस पेन के ऊपर। तो हाँ, यहाँ पे एस पेन नोट 9 में काफी बड़ा फीचर होने वाला है। खैर अब जो भी, लेकिन गाइस वापस आते हैं डिजाइन पे। तो यार ये ऑलमोस्ट 2-3 महीनों पहले की बात है, हमें इस डिजाइन के बारे में काफी सारी चीजें पता लग गई थी कि कैमरा प्लेसमेंट कैसा होने वाला है इस फोन में। और फिर जब ये बैनर लीक हो गया है सैमसंग गैलेक्सी नोट 9 का, तब यहाँ पे जो ये बात कंफर्म हो गई कि नोट 9 दिखने में कैसा होने वाला है। और उसके बाद यहाँ पे सैमसंग के खुद सीईओ डीजे को स्पॉट किए गए थे अभी कुछ दिनों पहले ही इस फोन को यूज करते हुए पब्लिक में। तो हाँ यार, यहाँ पे इन सारी चीजों से एक रफ आइडिया तो जरूर हो गया था कि एक्चुअल में नोट 9 दिखने कैसा वाला है। खैर अब वापस आते हैं लीक्ड इमेजेस पे। तो जैसे कि आप लोग बैक देख पा रहे हो, अगेन यहाँ पे मेटल एंड ग्लास का यूज किया गया बाकी के सैमसंग गैलेक्सीज की तरह। और वैसे यहाँ पे जैसे कि आप लोग इमेज पे देख पा रहे हो, जो वेरिएंट यहाँ पे नोट 9 का लीक हुआ है वो है मिडनाइट ब्लैक वाला। और यहाँ पे आप लोग डुअल रियर कैमरा सेटअप भी देख पा रहे हो इस फोन में, जहाँ पे एक वेरिएबल अपर्चर वाला कैमरा देखने को मिल जाएगा सैमसंग गैलेक्सी एस नाइन वाला। और हाँ वैसे यहाँ पे आप लोगों को एक टेलीफोटो लेंस भी नजर आ रही होगी, उसके बगल में आप लोगों को एक फ्लैश दिख रहा होगा और बगल में हार्ट रेट सेंसर और कुछ और सेंसर लगाए गए हैं। और वैसे इस बार जो फिंगरप्रिंट स्कैनर की पोजीशनिंग आप लोगों को देखने को मिल जाएगी इस फोन में, वो आप लोगों को मिल जाएगी कैमरा सेटअप्स और कुछ सेंसर्स के नीचे। और हाँ वैसे ये बात तो जरूर कहूंगा कि नोट 8 से काफी अच्छी जगह पे प्लेस्ड है इस बार इस नोट 9 का फिंगरप्रिंट स्कैनर। सो गाइस आगे बढ़ते हैं और अब बातें कर लेते हैं इस फोन के फ्रंट साइड की तरफ। तो यार देखने से तो ऐसा लग रहा कि नोट 8 पे यहाँ पे किसी ने फोटोशॉप करके नोट 9 लिख दिया है। और वैसे यहाँ पे मेरी बात मजाक भी नहीं है, क्योंकि दोनों ही फोन्स में आप लोगों को स्क्रीन साइज सेम देखने को मिल जा रही है। और वैसे अगर सिर्फ डायमेंशंस की भी बात करूँ तो यहाँ पे आप लोगों को इस फोन की बेजल थोड़ी बहुत बस छोटी देखने को मिल जाएगी नोट, बाकी तो भाई साहब डिट्टो चीज वही है। और स्क्रीन यहाँ पे इस बार कहा जा रहा है कि थोड़ी ब्राइट होगी पिछले साल के नोट 8 से अगर कंपेयर करें तो। हाँ गाइस ये तो था यार Samsung Galaxy Note 8 sorry Note 9 का फर्स्ट लुक। वैसे आप लोग मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताओ कि यहाँ पे आप लोगों के क्या थॉट्स है इस फोन के डिजाइन के बारे में। तो हाँ यार कमेंट जरूर करना। बाकी यहाँ पे एक और चीज मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ इस फोन के बारे में कि कुछ रिपोर्ट्स और कुछ स्ट्रॉन्ग रूमर्स के हिसाब से इस फोन का एक पांच सौ बारह जीबी इंटरनल मेमोरी और आठ जीबी की रैम वाला वेरिएंट भी कुछ स्पेसिफिक कंट्रीज में आप लोगों को अवेलेबल देखने को मिल सकता है। और हाँ इस बार आप लोगों को बेस वेरिएंट चौसठ से एक सौ जीबी का देखने को मिल जाएगा। खैर अब बात रही इस फोन की प्राइसिंग के हिसाब से, तो यहाँ पे कुछ ट्रस्टेड सोर्स के हिसाब से कि सैमसंग गैलेक्सी नोट 9 की प्राइसिंग यहाँ पे ऑलमोस्ट आप लोगों को साढ़े नौ सौ डॉलर के आसपास देखने को मिल सकती है, जो कि काफी ज्यादा कॉम्पिटेटिव प्राइसिंग होगी मेरे ख्याल से आज की डेट पे मार्केट पे, क्योंकि पिछले साल का भी नोट 8 ऑलमोस्ट इसी प्राइस पे लॉन्च हुआ था। सो हाँ, अगर आप लोगों के पास एस एट है, नोट सेवन तो नहीं कहूंगा क्योंकि वैसे भी वो ब्लास्ट हो चुका है, अगर आप लोगों के पास एस सेवन एज है तो ये काफी अच्छा आप लोग ऑफर करेगा। और बाकी अगर आप लोग मेरी मानो तो अगर आप लोगों के पास पहले से सैमसंग गैलेक्सी नोट 8 या फिर एस नाइन, एस नाइन प्लस है तो भाई साहब प्लीज आप लोग इस फोन के बारे में भूल जाइए, एक अच्छा अपग्रेड नहीं होगा, सच बता रहा हूँ इस फोन के ऊपर शिफ्ट होना। खैर अब जो भी है, लेकिन गाइस अब आप लोग मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताओ कि 2018 में बेस्ट फ्लैगशिप फोन कौन से होंगे आने वाले, आईफोन्स, नोट 9 या फिर Oppo Find X, Vivo Nex, जरूर कमेंट करके बताना मेरे भाई। और चलो फिर इस वीडियो में इतना ही था, उम्मीद है आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो मेरे भाई एक लाइक चपका के ही यहाँ से जाना मेरे भाई, ठीक है। और हाँ, चैनल को अगर आप लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो यार क्या कर रहे हो, जाओ सबसे पहले जाके सब्सक्राइब करो चैनल को, और हाँ बेल आइकॉन को भी दबा देना। चलो फिर मिलता हूँ किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय।